हेलो दोस्तों, आप लोग का स्वागत है हमारे channel D X B electrical learning में। दोस्तों आज इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं किसी भी Three Phase Motor को farward Reverse चलाने के लिए उसमें स्टार डेल्टा का हम कनेक्शन कैसे करेंगे। आज हम इसी के बारे में पूरा फुल वायरिंग करके आप लोग को बताने वाला हूं, तो हमारे वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगेगा तो हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों अगर हम इसका कनेक्शन के लिए बात करें तो हमारे पास यहाँ पे थ्री फेस का सप्लाई होना चाहिए। सबसे पहले आर, वाई और बी होना चाहिए। अगर हम कनेक्शन के बात करें तो हम इसका कनेक्शन करने के लिए हमें क्या करना होता है, सबसे पहले हम यहाँ से एक रेड वायर को उठाएंगे और सीधा लाकर जो फॉरवर्ड वाला कंडक्टर का एल वन जो टर्मिनल है हमें उसमें लाकर कनेक्ट कर देना है। उसके बाद हमें क्या करना है, यहीं से एक येलो कलर का वायर को उठाएंगे, सीधा लाकर जो कंडक्टर का एल टू जो टर्मिनल है हमें उसमें लाकर कनेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों हम यहीं से एक ब्लू कलर का वायर को उठाकर कंडक्टर का एल टू टर्मिनल में हमें लाकर कनेक्ट कर देना है। दोस्तों हमें इसमें कनेक्शन करने के बाद हम कनेक्शन करेंगे जो रिवर्स वाला जो कंडक्टर है हमें इसमें कनेक्शन करना है, यानी कि हमें यहाँ पे पावर सप्लाई देना है रिवर्स वाले कंडक्टर में। तो इसमें पावर सप्लाई को देने के लिए हम क्या करेंगे, यहीं से हम वायर को यहाँ पे हम लाकर लूप कर देंगे। यहाँ पे लूप करने के लिए हमें क्या करना होता है दोस्तों, तो हम यहीं से एक रेड वायर को उठाएंगे और सीधा लाकर इसका जो एल वन जो टर्मिनल है हमें उसमें लाकर कनेक्ट कर देना है। उसके बाद हमें क्या करना है, यहीं से हम एक येलो कलर का वायर को उठाकर सीधा लाकर जो रिवर्स वाला कंडक्टर का एल टू जो टर्मिनल है हमें उसमें लाकर कनेक्ट करना है। और यहीं से हम उठाएंगे एक ब्लू कलर का वायर को उठाकर एल थ्री टर्मिनल में हमें लाकर कनेक्ट कर देना है। दोस्तों अब हमें क्या करना है, हमने यहाँ पे पावर सप्लाई दे दिया है तो हमने अब मोटर का कनेक्शन करना है। तो मोटर को कनेक्शन करने के लिए हमें क्या करना है, जो फॉरवर्ड वाला कंडक्टर है हमें इससे आउटपुट वायर को निकालना है। इसका जो टी वन जो टर्मिनल है हमें उससे एक वायर को निकालना है जो कि रेड कलर का वायर होगा और हम मोटर में लाकर कनेक्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम इसके टी टू जो टर्मिनल है यानी कि आउटपुट टर्मिनल है इससे एक येलो कलर का वायर उठा कर लाकर हमें मोटर में कनेक्ट करना है। और उसके बाद हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे टी थ्री टर्मिनल से एक वायर को उठाकर ब्लू कलर का वायर लाकर सीधा मोटर में कनेक्शन कर देना है। दोस्तों अब हमें क्या करना है, अब हमें इसको मोटर को रिवर्स में चलाने के लिए हमें कनेक्शन करना है। तो रिवर्स में चलाने के लिए दोस्तों हमें क्या करना होता है, हमें एक फेस को चेंज करना होता है, ठीक है ना। अगर आप यहाँ पे देखें तो तीनों फेस को लाकर हमने कनेक्ट कर दिए हैं, ठीक है ना। तो अब हमने इसको रिवर्स में चलाने के लिए एक फेस हम यानी कि हम एक फेस को हम उल्टा करके कनेक्ट करेंगे। जहाँ पे यानी कि रेड वायर कनेक्ट है वहाँ पे हम ब्लू वायर को कनेक्ट करेंगे और जहाँ पे ब्लू वायर कनेक्ट है वहाँ पे हम रेड वायर को कनेक्शन करेंगे। तो चलिए हम देखते हैं दोस्तों अब हमें क्या करना है, फॉरवर्ड वाला कंडक्टर का जो टी थ्री टर्मिनल है हमें उससे एक वायर को निकालना है और सीधा लाकर जो रिवर्स वाला जो कंडक्टर है उसका टी वन टर्मिनल में लाकर कनेक्ट कर देना है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि फेस चेंज हो गया, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, यहीं से एक वायर को उठाना है यानी कि येलो कलर का वायर को उठाना है और सीधा लाकर टी टू टर्मिनल में कनेक्ट करना है जो रिवर्स वाला कंडक्टर है।
उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, यहाँ से हम एक ब्लू कलर का वायर उठाएंगे, इस टर्मिनल से, फॉरवर्ड वाले टर्मिनल से उठाएंगे और सीधा लाकर हमें रिवर्स वाले जो कंटेक्टर है उसका टी थ्री टर्मिनल में लाकर कनेक्ट कर देंगे। तो इस तरह से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे हमने फेस को चेंज कर दिया है, ठीक है ना, रिवर्स में चलाने के लिए। अगर हम बात करें इसमें डेल्टा का कनेक्शन करने के लिए, तो हमें डेल्टा का कनेक्शन करने के लिए दोस्तों हमें क्या करना है, जो रिवर्स वाला जो कंटेक्टर है इसका जो आउटपुट टर्मिनल है यानी कि रेड, येलो और ब्लू, हमें इससे वायर को एक निकालना है, लाकर हमें यहाँ पे इन करना है, ठीक है ना, यानी कि इनकमिंग सप्लाई देना है डेल्टा में। तो हम सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक रेड वायर को निकालेंगे और सीधा ले जाकर हमें कंटेक्टर का एल वन जो टर्मिनल है डेल्टा वाला कंटेक्टर का, हमें उसमें ले जाकर कनेक्ट कर देना है कुछ इस तरह से। दोस्तों अब हमें क्या करना है, यहीं से एक येलो कलर का वायर को उठाएंगे और सीधा ले जाकर हमें एल टू टर्मिनल में कनेक्ट करना है डेल्टा वाले कंटेक्टर का, ठीक है ना। यहाँ पे हमने इनकमिंग सप्लाई दे रहे हैं, ठीक है ना। और उसके बाद हमें क्या करना है दोस्तों, यहाँ से हम ब्लू वायर को उठाएंगे और सीधा ले जाकर यानी कि एल थ्री टर्मिनल इसमें बाकी है, हमें यहाँ पे लाकर कनेक्ट करना है। जो डेल्टा का एल थ्री टर्मिनल है हमें उसमें लाकर कनेक्ट कर देना है। दोस्तों अब हमें क्या करना है, हम इसी डेल्टा कंटेक्टर से हम आउटपुट वायर को निकालेंगे और सीधा लाकर हम मोटर में कनेक्शन करेंगे, ठीक है ना। मोटर में कनेक्शन करने के लिए हमें क्या करना है, इसी डेल्टा वाला कंडक्टर यानी कि टी वन टर्मिनल से एक आउटपुट वायर को निकालेंगे जो कि रेड कलर का वायर होगा। अब हम लाकर इसमें कनेक्ट करेंगे मोटर में, ठीक है ना। इसके बाद हमें क्या करना है, टी टू टर्मिनल से एक वायर को निकालेंगे जो कि येलो कलर का वायर होगा और सीधा लाकर हमें मोटर में कनेक्शन दे देना है, ठीक है ना। दोस्तों अब हमें क्या करना है, डेल्टा वाला कंडक्टर यानी कि टी थ्री टर्मिनल से एक आउटपुट वायर को निकालेंगे और सीधा ले जाकर हमें मोटर में कनेक्शन कर देना है कुछ इस तरह से। दोस्तों हमने यहाँ पे farward Reverse और डेल्टा का हमने कनेक्शन आसानी पूर्वक कर दिया है, ठीक है ना। अब जो आता है दोस्तों स्टार कंडक्टर का कनेक्शन करने के लिए, तो स्टार कंडक्टर का कनेक्शन हम कैसे करेंगे ये भी बहुत ईजी है। तो हमें क्या करना है, जो डेल्टा वाला जो कंडक्टर है इसका जो आउटपुट टर्मिनल है हमें इससे एक वायर को ले जाकर हमें यहाँ पे कनेक्ट करना है, ठीक है ना, स्टार कंडक्टर का आउटपुट टर्मिनल में, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना है, हम यहीं से एक वायर को निकालेंगे और सीधा लाकर हमें टी वन टर्मिनल में कनेक्ट कर देना है। उसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, यहीं से एक वायर को उठाएंगे यानी डेल्टा वाले कंडक्टर से एक वायर को उठाकर सीधा लाकर स्टार वाले कंडक्टर का यानी कि टी टू टर्मिनल में हमें लाकर कनेक्ट कर देना है। उसके बाद हमें एक ब्लू कलर का भी वायर यहीं से उठा लेंगे डेल्टा कंडक्टर से और ले जाकर सीधा स्टार वाले कंडक्टर का टी थ्री टर्मिनल में लाकर कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों हमें इस तरह से कनेक्शन करने के बाद हमें क्या करना होता है यहाँ पे, यानी कि एल वन, एल टू और एल थ्री जो टर्मिनल है हमें इसको आपस में ऐसा लूप करना होता है, यानी कि तीनों टर्मिनल के आपस में शॉर्ट करना होता है। अगर आप यहाँ पे देखें तो इस तरह से शॉर्ट करना होता है, ठीक है ना। दोस्तों यहाँ पे पूरा वायरिंग कंप्लीट हो गया है। दोस्तों अगर हम बात करें मोटर में कनेक्शन करने के लिए, तो मोटर के अंदर जो टर्मिनल होते हैं उसमें छः पॉइंट दिए होते हैं।
जो यहाँ पे जो एक साइड का जो उसमें टर्मिनल होता है, यानी कि तीन टर्मिनल एक साइड में होता है और तीन टर्मिनल दूसरे साइड में होता है। एक साइड का जो टर्मिनल होता है उस पर जो लिखा होता है you one, we one और डब्लू वन, और दूसरे साइड का जो टर्मिनल होता है उस पर लिखा होता है you to, we to और डब्ल्यू टू। तो ठीक है ना, तो उसमें हमें सेपरेट सेपरेट कनेक्शन करना है। एक साइड में हमें फॉरवर्ड वाला मोटर का कनेक्शन करना है, फॉरवर्ड वाला कंटेक्टर का। दूसरे साइड में दूसरे साइड में दोस्तों दूसरे साइड में दोस्तों जो डेल्टा कंटेक्टर से जो आउटपुट वायर को आएगा हमें दूसरे साइड में कनेक्शन करना है। तो इस तरह से हमारा पूरा वीडियो कंप्लीट हो गया है। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही वीडियो देखने के लिए।